Asia Cup 2012 final, Asia Cup 2016 final, Asia Cup 2018 final और Nidas trophy 2018 final. इन चारों फाइनल में भले अलग अलग टीम फाइनल जीता हो, बट हारने वाला एक ही टीम है, वो है Bangladesh. एक चोकर्स का टैग लेके घूम रही है। तो चलिए बात करते हैं इसी चर्चे पे, इतने सारे टूर्नामेंट में कैसे Bangladesh चोकर्स बनी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 2012 Asia Cup. ये Asia Cup जो है होस्ट कर रही थी Bangladesh, जिसमें उसे होम ग्राउंड का एडवांटेजेस मिला। इसमें जो मैचेस हुए थे 50 ओवर फॉर्मेट के मैचेस हुए थे, चार देशों ने पार्टिसिपेट किया था, इंडिया, Pakistan, श्रीलंका, Bangladesh. पहला मैच
Bangladesh versus Pakistan, जिसमें Pakistan पहले बैटिंग करते हुए दो सौ बासठ रन बनाता है आठ विकेट खोकर, और बदले में Bangladesh 241 रन बना पाती है 10 विकेट खोकर, और Pakistan ये मैच जो है 21 रन से जीत जाता है। मैन ऑफ द मैच रहते हैं मोहम्मद हफीज़, जो 127 बॉल में 89 रन बनाए रहते हैं और दो विकेट भी लिए रहते हैं। इसमें Pakistan की ओर से आठ बैट्समैन तक खेले थे, जहां आठवें नंबर पे सरफराज अहमद बैटिंग करने आए थे। दूसरा मैच होता है इंडिया वर्सेस श्रीलंका, जिसमें इंडिया पहले बैटिंग करते हुए 304 रन बनाती है तीन विकेट खोकर, जिसमें गौतम गंभीर बनाते हैं 100 रन, विराट कोहली बनाते हैं 108 रन। बदले में श्रीलंका की पूरी टीम दो सौ चौवन रन पे ऑल आउट हो जाती है 45 ओवर एक बॉल में। Irfan Pathan man of the match बनते हैं, जो चार विकेट लिए रहते हैं बत्तीस रन पे। And sorry, man of the match Virat Kohli रहते हैं। तीसरा मैच होता है श्रीलंका बनाम Pakistan, जिसमें श्रीलंका पहले बैटिंग करते हुए एक सौ अट्ठासी रन ही बना पाती है, जिसमें उसके कई बड़े दिग्गज खिलाड़ी रहते हैं, जो है कुमार संगकारा इकहत्तर रन बनाते हैं, उपुल थरंगा संतावन बनाते हैं, और Pakistan की ओर से एजाज चीमा जो है चार विकेट लेते हैं तैंतालीस रन देके। बदले में Pakistan की ओर से Pakistan की टीम जो है चार विकेट खोकर लक्ष्य हासिल कर लेती है। उमर अकमल बनाते हैं सतहत्तर और मिसबा उल हक बनाते हैं बहत्तर। प्लेयर ऑफ द मैच जो है रहते हैं एजाज चीमा। चौथा मैच होता है इंडिया वर्सेस Bangladesh. ये मैच काफ़ी खास है क्योंकि इस मैच में जो है सचिन तेंदुलकर ने अपना सौवां सेंचुरी पूरा किया था इंटरनेशनल क्रिकेट में। पहले बैटिंग करते हुए इंडिया ने 289 रन बनाए पाँच विकेट खोकर, जिसमें सचिन के 114 रन थे एक बॉल में 12 चौके और एक छक्के में सचिन ने अपना रन पूरा किया था। Bangladesh की ओर से एक टीम एफर्ट दिखा जिसमें तमीम इकबाल ने बनाए सत्तर, जहीरुल इस्लाम ने बनाए तिरपन, नसीर हुसैन बनाए चौवन, शकीब अल हसन बनाए उनचास, मुशफिकर रहीम बनाए छियालीस, जिससे Bangladesh ये मैच इजीली जीत जाता है, दो सौ तिरानवे बना लेता है चार बॉल रहते हुए और मैच जीत जाता है। अगला मैच होता है इंडिया वर्सेस Pakistan, जिसमें Pakistan की शुरुआत बहुत अच्छी रहती है और उनका पहला विकेट गिरता है 227 रन पे 35 ओवर 5 बॉल में। Pakistan 50 ओवर तक तीन सौ उनतीस रन बना पाती है छः विकेट खोकर, और बदले में चेस करना ही भारत की बिना रन बनाए पहले विकेट गिर जाते हैं गौतम गंभीर के रूप में। फिर भी भारत ने ये मैच आसानी से जीत लिया था, क्योंकि इसमें विराट कोहली ने ताबड़तोड़ एक सौ तिरासी रन की पारी खेली थी, 127 के स्ट्राइक रेट से बनाया था, एक सौ सैंतालीस गेंद में एक सौ तिरासी। सचिन तेंदुलकर ने भी इसमें एक अर्धशतकीय पारी खेली थी और उनका साथ दिए थे रोहित शर्मा, उन्होंने भी जो है हाफ सेंचुरी लगाई थी। और इस मैच में विराट कोहली जो है मैन ऑफ द मैच थी। छठवां मैच था श्रीलंका Bangladesh, जिसमें श्रीलंका बहुत गल-, बुरी खेली और 232 रन पे ऑल आउट हो गई। बदले में Bangladesh जो है 212 रन बनाई थी पाँच विकेट खोकर सैंतीस ओवर एक बॉल में, और डीएलएस के मेथड से Bangladesh ये मैच जीत जाती है। और फाइनल होता है Pakistan वर्सेस Bangladesh, क्योंकि इंडिया Bangladesh से हारा रहता है और Bangladesh को थोड़ा पॉइंट ज़्यादा मिलता है। तो Pakistan पहले बैटिंग करते हुए काफ़ी मतलब बुरा खेलती, उतना खास नहीं खेल पाती और 236 रन बनाती नौ विकेट खोकर, जिसमें उनका हाईएस्ट स्कोर मोहम्मद हफीज़ का रहता चालीस और उमर अकमल तीस, शाहिद अफरीदी छियालीस। Bangladesh की ओर से तमीम इकबाल बहुत अच्छी पारी खेलते हैं साठ रन की, शकीब अल हसन पारी खेलते हैं अड़सठ रन की, फिर भी जो है Bangladesh ये मैच हार जाता है। जब लास्ट बॉल में चार रन चाहिए था तो Bangladesh नहीं बना पाता। और इस मैच हारने के बाद Pakistan के जो बॉलर थे एजाज चीमा, उसके बाद वो दिखाई भी नहीं दिए थे, लेकिन शकीब अल हसन और मुशफिकर रहीम कई ज़्यादा जो है रोए थे इस मैच में, बहुत ज़्यादा। एक बच्चे लोग जैसे रहते हैं वैसे रोए थे एक दूसरे कांधे पे कांधे रख के। और यहीं से शुरू हुआ Bangladesh का जो है चोकर्स का टैग। इसके बाद जो है बैक टू बैक इन्होंने तीन फाइनल और हारे हैं, जिसमें 2016 Asia Cup final है, 2018 Asia Cup final है, उसके बाद जो है Nidas trophy final. Nidas trophy final जो इनके हाथ में थी एक टाइम पे, एक टाइम पे ऐसा था कि भारत ये मैच नहीं जीत पाता अगर Dinesh Karthik नहीं आता तो। दो सौ छियासठ रन का टारगेट दिया था, लेकिन 17 ओवर पाँच बॉल समथिंग में भारत मात्र एक सौ तैंतीस रन बनाए रहता है। फिर आते Dinesh Karthik और वो ताबड़तोड़ आठ बॉल में उनतीस रन की पारी खेल के इनके मुंह से जीत छीन लेते हैं और फिर से ये टैग इनको लग जाता है चोकर्स का।